Hello everyone, good morning. So from today, uh, in this session we are going to cover a few more important topics related to the JavaScript. Okay, जिसमें से अभी ना JavaScript में एक और चीज़ है जो अपने सबको पता होनी चाहिए, राइट? क्योंकि JavaScript में हम लोग क्या करते हैं, एपेक्स क्लास का डेटा बोलो या कोई डमी डेटा बोलो जो हम लोग क्रिएट करते हैं to show on H T M L page, बराबर। तो JavaScript के ऊपर हर चीज़ चलनी चाहिए, राइट? हर चीज़ मतलब हर तरीके का कैलकुलेशन होना चाहिए। अगर मुझे कहीं पे कोई वैल्यू स्टोर करनी है वो वैल्यू स्टोर करते आनी चाहिए, राइट? ये सारी चीज़ें अगर मुझे सीखनी है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, JavaScript को प्रॉपर तरीके से सीखना पड़ेगा। ओके, तो अब देखो JavaScript को सीखने के लिए JavaScript का ही एक इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट जो है that is keywords used in JavaScript, right? क्योंकि Keywords क्या है, Keywords लाइक वेपन्स, ठीक है। ये एक हथियार है जो हम लोग JavaScript के साथ खेलने के लिए या फिर JavaScript के साथ फाइट करने के लिए हमको जरूरी है। क्यों? क्योंकि JavaScript में मल्टीपल टाइप का डेटा रहेगा, बराबर। अ, हो सकता है एरे टाइप का डेटा हो, राइट, मैप का डेटा हो, कोई स्ट्रिंग टाइप का हो, डेट टाइप का हो, अ, कि नंबर हो, डेसिमल हो, है ना। तो उसको स्टोर कहाँ पे करेंगे? स्टोर करने के लिए हमारे पास कुछ ना कुछ ऐसी जगह चाहिए जहाँ पे हम लोग डेटा को स्टोर कर सकते हैं, करेक्ट। तो बस ऐसी ही जगह का हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, अ, मतलब यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो जो Keywords है JavaScript के, अभी हम लोग वो देखेंगे पहले, सबसे पहले तो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो जैसे वैर हो गया, ठीक है, इन सबका यूज भी देखेंगे हम लोग, पहले लिख लेते हैं। लेट हो गया, then constant. तो वेर कब यूज करना है, लेट कब यूज करना है, कांस्टेंट कब यूज करना है, ये सारी चीजें हम लोग समझेंगे, ठीक है। क्योंकि बहुत लोगों को पता ही नहीं होता है JavaScript के अंदर तीनों की तीनों काम करती है, वेर भी काम करता है, लेट भी करता है, कांस्टेंट भी करता है, है ना। लेकिन कौन सा कब यूज करना है ये हमको नहीं पता होता है, है ना। तो ये इसका डिफरेंस भी हम लोग आने वाले सेशंस में भी देखेंगे। नाउ इसके अलावा अगर आपको if else use करना है आप कर सकते हो, ठीक है। ट्राई कैच ब्लॉक यूज करना है तो आप जैसे ट्राई कैच कैसे यूज करोगे वो मैं सिखा दूंगा आपको। Then अगर आपको स्विच स्टेटमेंट, अगर आपने स्विच स्टेटमेंट कभी पढ़ा हो, ठीक है, स्विच का मतलब क्या होता है, स्विच केस जैसा एक कॉन्सेप्ट था सी सी प्लस प्लस में, राइट, वो चीज़ यहाँ पे हो जाएगी आपकी कवर। फंक्शन, फंक्शन कीवर्ड का यूज हमने लास्ट क्लास में ही देखा है, देखो लास्ट एग्जाम्पल में ही हमने फंक्शन का यूज देखा था, बराबर। अगर किसी ने नहीं देखा हो तो प्रीवियस क्लास को आप लोग देखो, ठीक है। वहां पे मैंने external function and internal function दोनों के बारे में एक्सप्लेन किया है, ठीक है। एक्सटर्नल फंक्शन मतलब हम लोग अलग से JavaScript की फाइल बना के उसको H T M L file के अंदर कॉल करते हैं, ठीक है, स्क्रिप्ट बना के इस तरीके से।
और इंटरनल फंक्शन मतलब क्या, आपके H T M L के अंदर ही पूरी की पूरी स्क्रिप्ट लिखते हैं एक फंक्शन के, ठीक है, वो हो गया आपका इंटरनल फंक्शन। तो ये मैंने प्रीवियस क्लास में एक्सप्लेन किया है। उसके अलावा जिस तरीके से आप एपेक्स क्लास में डेटा को रिटर्न करते हो, राइट, यहाँ पे डेटा कैसे रिटर्न करोगे वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। ऑल्सो ऑल्सो यहाँ पे <clears throat> जैसे हम लोग एपेक्स क्लास में फॉर फॉर ईच लूप वगैरह लगाते हैं, राइट, तो यहाँ पे भी अपने को लूप की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि जो डेटा आएगा, है ना, चाहे आपका एपेक्स क्लास से डेटा आ रहा हो या कहीं से भी डेटा आ रहा हो, तो उसको अगर आइटरेट करने का जरूरत पड़ा तो कैसे करेंगे, तो हमको वो हमको पता होना चाहिए, है ना। उसके लिए ये Keywords कैसे है, कैसे काम करते हैं, ये हम लोग सीखेंगे, ठीक है। और अगर आपको ये चीजें नहीं आती ना, तो आपका JavaScript जो है, ठीक है, वो उसका कोई मतलब नहीं रह जाता, क्योंकि यही छोटी छोटी चीजें आपके JavaScript के कॉन्सेप्ट को और ज्यादा मजबूत बनाती है, ठीक है। तो ये चीजों को सीखना समझना जरूरी है। तो चलो अभी हम लोग इन इनसे ही स्टार्ट करेंगे कि किस तरीके से इन चीजों को हम लोग कर सकते हैं, ठीक है।